नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Jammu Links News में और मैं हूं विशाल शर्मा। Kishtwar के छात्रू इलाके में आतंकियों और सेना के बीच एक मुठभेड़ इस समय जारी है और जो जानकारी मिल रही है कि इस मुठभेड़ में सेना के चार जवान जो हैं वो जख्मी हुए हैं, जिनमें से दो की हालत नाजुक बनी हुई है, जबकि छात्रू में अभी भी जो एनकाउंटर है, जो ऑपरेशन है, वो जारी है। ये एनकाउंटर उस समय हुआ है जब कल डोडा में पीएम मोदी की चुनावी रैली है और हजारों की संख्या में लोग वहां पर आएंगे और ऐसे में यहां से करीब कुछ किलोमीटर की दूरी पर, 50 या 60 किलोमीटर की दूरी पर ये इलाका पड़ता है छात्रू का, जहां पर कि आतंकियों के साथ एक कांटेक्ट एस्टेब्लिश हुआ था और उसके बाद से ही इलाके में जो एनकाउंटर था वो शुरू हुआ था। लेकिन उसके बाद अचानक से ये जानकारी आई कि जो इनिशियल एक्सचेंज ऑफ फायर हुआ है उसमें सेना के चार जो जवान हैं वो घायल हुए हैं, जिनमें से दो की हालत नाजुक बनी हुई है। और क्योंकि इस समय रात का समय है तो जो आतंकी है वो एडवांटेज ऑफ डार्क उठाने की कोशिश करते हैं, यानी कि अंधेरे का फायदा उठाकर भागने की फिराक में रहते हैं। तो सेना की ओर से जो कॉर्डन वहां पर लगाया गया है वो काफी स्ट्रिक्ट कॉर्डन वहां पर लगाया गया है और कोशिश यही है कि कोई भी आतंकी वहां से भागने ना पाए। लेकिन इस समय की यह बड़ी अपडेट है कि छात्रू पुलिस स्टेशन का जो एरिया है उसके अंतर्गत जो है ये पूरा एनकाउंटर नादीगाम एक विलेज है, नादीगाम विलेज है, छात्रू पीएस की जुरिडिक्शन पड़ती है, तो वहां पर यह एनकाउंटर हुआ है, जिसमें कि फिलहाल सेना के चार जवान जो हैं वो जख्मी बताए जा रहे हैं, जिनमें से दो की हालत नाजुक बनी हुई है, जबकि जो आतंकी है जिनकी संख्या तीन बताई जा रही है वो इस समय ट्रैप्ड हैं। हालांकि आतंकियों की संख्या ज्यादा भी हो सकती है, लेकिन जो इनिशियल इनपुट है उसके आधार पर जो जानकारी दी गई है, जो फिगर्स दिए गए हैं, उनके मुताबिक आतंकियों की संख्या दो से तीन हो सकती है। और यहां पर जिस समय सिक्योरिटी फोर्सेस को ये जानकारी मिली कि इलाके में कुछ आतंकियों की मौजूदगी है और एक कॉर्डन एंड सर्च ऑपरेशन जो था वो इसी नादिगाम इलाके में जो गांव है वहां पर लॉन्च किया गया। और क्योंकि ये एक फॉरेस्ट एरिया है, फॉरेस्ट बेल्ट है, तो ऐसे में आतंकियों के पास नेचुरल हैबिटेट्स बहुत ज्यादा रहते हैं, जहां से छुप कर घात लगाकर हमला करना उनके लिए आसान हो जाता है। और जिस वक्त सेना जो है वो उस सस्पेक्टेड स्पॉट के पास पहुंची है जहां पर कि आतंकी छुपे हुए थे, तो आतंकियों ने जो जानकारी इनिशियल आई है कि शायद घात लगाकर हमला किया है और इसी इनिशियल एक्सचेंज ऑफ फायर में चार जो जवान थे वो जख्मी हो गए, जिन्हें इवैक्यूएट किया गया जो नियर बाय मेडिकल फैसिलिटी थी और वहां पर उनका ट्रीटमेंट इस समय चल रहा है। लेकिन यह भी जानकारी सामने आई है कि दो जवान ऐसे हैं जिनकी हालत काफी ज्यादा नाजुक है। तो फिलहाल हम उनकी सलामती की दुआ करेंगे, लेकिन छात्रों में ये एनकाउंटर उस समय हो रहा है जब कल पीएम मोदी की डोडा में रैली है और 60 या 70 किलोमीटर का ही आप अगर रेडियस मान के चले, मैं ये दरअसल जो आपको बता रहा हूं, मैं एक रेडियस की बात कर रहा हूं, ये उसी एरिया में ये पूरा एनकाउंटर इस समय चल रहा है और दो से तीन आतंकी वहां पर ट्रैप होने की संभावना है। और जम्मू कश्मीर में जब से विधानसभा के चुनावों की घोषणा हुई है, कहीं ना कहीं पाकिस्तान की लगातार यही मंशा है कि जम्मू कश्मीर में भय का माहौल फैलाया जाए और जो पोल परसेंटेज लोकसभा के चुनाव में देखने को मिला था वैसा पोल परसेंटेज ना आए, लोगों में डर का माहौल पैदा किया जाए। लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस भी जहां पर इनपुट मिल रहा है लगातार ऑपरेशंस को लॉन्च कर रही हैं। और यहां छात्रों की बात करें तो यहां पर भी एक शायद इनपुट जनरेट हुआ था, जिसके बाद ये cordon and search operation launch किया गया था। लेकिन क्योंकि जो फॉरेस्ट एरिया और खास करके अगर शाम का समय हो जब सनलाइट ना हो तो मुश्किल रहता है इस प्रकार के ऑपरेशन को अंजाम देना। लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस जो थी उन्होंने समय नहीं गवाया, सेना जो थी वो आगे बढ़ी और जब उस सस्पेक्टेड स्पॉट के पास पहुंची तो इनिशियल इनपुट के आधार पर आतंकियों ने जो था वो फायर वहां से किया, जिसमें कि चार जवान जो थे वो घायल हो गए, जिनमें से कि दो की हालत जो है वो नाजुक बनी हुई है। हालांकि अनकंफर्म्ड रिपोर्ट्स तो कुछ और भी आ रही हैं, लेकिन फिलहाल हम अगर ऑफिशियल स्टेटमेंट तक की ही बात करें तो उसके मुताबिक चार जवान जो हैं वो इसमें जख्मी हैं और सोर्सेस ने यह बताया है कि दो की हालत नाजुक है। ऑपरेशन अभी इलाके में चल रहा है, जो आतंकी हैं वो ट्रैप्ड हैं और क्योंकि रात का समय है, अंधेरा है, आतंकी अंधेरे का फायदा उठाने की कोशिश करते हैं और कॉर्डन को ब्रेक करके निकलने की कोशिश में रहते हैं। लेकिन क्योंकि उसी रेडियस में पीएम मोदी की कल रैली होनी है, चुनावी रैली है, बड़ी जनसभा है, हजारों की संख्या में लोग वहां पर आएंगे, इसीलिए सामान्य तौर पर जो एक रिस्क फैक्टर रहता है कि आतंकी अगर स्लिप होते भी हैं तो कहीं दूसरी जगह पर हमले को अंजाम देंगे, तो आज की तारीख में ये रिस्क फैक्टर पहले से मल्टीपल टाइम्स आप कहें कि ज्यादा है। तो फिलहाल के लिए कॉर्डन जो है वो वहां पर मेंटेन रखा गया है, लेकिन इनिशियल gunfight में जो है वो चार सेना के जवान जख्मी हुए हैं, जिनमें से दो की हालत नाजुक है। ऑपरेशन छात्रों में अभी चल रहा है और सेना की यही कोशिश है कि आज रात को ही जो आतंकी हैं वो मार गिराए जाएं और अगर ऐसा नहीं भी होता है तो कल सुबह जब रोशनी होगी तो ऑपरेशन दोबारा से रिज्यूम होगा। लेकिन फिलहाल का लिए यही अपडेट जो है वो अभी जो ऑफिशियल अपडेट आया है कि चार जो सेना के जवान हैं वो इसमें जख्मी हैं, दो की हालत उनमें से नाजुक है। नमस्कार।